इस बात में कोई भी शक नहीं है कि घर का खाना ही बच्चे के लिए सबसे बेस्ट रहता है, लेकिन कई बार ऐसी सिचुएशंस आ जाती हैं कि हमें जो बाहर का जो पैकेज फूड होता है वो भी बच्चों के लिए यूज़ करना पड़ सकता है। जैसे कि आप कहीं ट्रैवलिंग के लिए जा रहे हैं या अपने बच्चे को मेड के पास छोड़ा हुआ है, या फिर जो पेरेंट्स हैं उनको खुद ही जो बेबी फूड है वो बनाना नहीं आता, तो बहुत सारी कंडीशंस हो सकती हैं। तो आज हम बात करेंगे बहुत ही एक फ़ेमस पैकेज फूड जो बेबी फूड है उसके बारे में, जो है हमारा सेरेलैक। तो जानेंगे कि सेरेलैक के क्या-क्या बेनिफिट्स हैं, क्या इसके नुकसान हो सकते हैं अगर आप एक्सेस में अपने बच्चे को खिलाते हैं। साथ ही साथ में मैं आपको अपना पर्सनल एक्सपीरियंस भी शेयर करूँगी कि मैंने सिया को कब से सेरेलैक देना स्टार्ट किया था, कितनी क्वांटिटी में देना जो है चाहिए बच्चों को और मैंने दिया था। और ये भी जानेंगे साथ ही साथ में कि लास्ट में अल्टरनेटिव भी पूरा निकालेंगे कि सही है कि गलत है, देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए। तो वीडियो इंपॉर्टेंट है, वीडियो को एंड तक देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो जानते हैं कि सेरेलैक होता है कि देखिए जो ये सेरेलैक होता है ये सीरियल बेस्ड होता है, जैसे इसमें वीट है, राइस है, ओट, ये सब सीरियल्स हो सकते हैं। साथ ही साथ में अलग-अलग फ्लेवर्स भी आते हैं, जैसे वेज मिक्स हो सकता है, फ्रूट मिक्स हो सकता है, एप्पल, बनाना, ऑरेंज अलग-अलग फ्लेवर्स में, स्ट्रॉबेरी अलग-अलग फ्लेवर्स में ये जो सेरेलैक है ये मार्केट में अवेलेबल होता है। जानते हैं कि इसके फ़ायदे और नुकसान क्या है। सबसे पहले इसके फ़ायदे जानते हैं। देखिए फ़ायदा इसका सबसे बड़ा ये है कि ये बहुत ही इजी टू यूज़ है। मतलब आपने डब्बे में से निकाला और आपने उसी टाइम से बनाया और बच्चे को दे दिया, तो इजी टू यूज़ है। आपको पहले से इसकी पूरी तैयारी करके नहीं रखनी है कि आपको धोना पड़ रहा है, पकाना पड़ रहा है और उसके बाद आपको बच्चे को देना है, तो वो एक टाइम जो है वो बचा देता है। अगर बच्चे को भूख लगी तो आप इंस्टेंट बना के बच्चे को दे सकते हैं। नेक्स्ट जो इसका फ़ायदा है कि इजी टू मेक है, मतलब इजीली बन सकता है। मतलब आपने पानी लिया, घोला, गर्म पानी लिया आपने, घोला और सेरेलैक बन के तैयार है। तो बहुत ही आसान है बनाना। अगर आप बच्चे को कहीं मेड के पास भी छोड़ रहे हैं तो मेड भी इजीली बच्चे को बना के, आपने एक बार क्वांटिटी बता दी कि कितनी देनी है, तो मेड भी इजीली बच्चे को बना के खिला सकती है या घर का कोई भी और मेंबर बना के इजीली खिला सकता है। नेक्स्ट जो इसका फ़ायदा है वो है कि ट्रैवलिंग में आपको बहुत ज़्यादा हेल्प हो सकती है, क्योंकि ट्रैवलिंग के टाइम पे क्या होता है कि हम बच्चे के लिए घर में, जैसे हम घर में तो अलग-अलग, कभी हमने वेज सूप्स बना दिया या फिर हमने कोई पराठा बना दिया या कोई खिचड़ी बना दी बच्चे के लिए या फ्रूट का प्योरे बना दिया, तो बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं। लेकिन ट्रैवलिंग के टाइम पे क्या होता है, एक तो बच्चे की तबीयत भी ख़राब होने का ख़तरा होता है और हम घर से ये सारी चीज़ें बनाकर साथ नहीं लेके जा सकते। तो ऐसे में सेरेलैक बहुत ज़्यादा हेल्प करता है ट्रैवलिंग के टाइम पे, जिससे बच्चा जो है वो भूखा भी नहीं रहता और मतलब हमारे लिए भी बहुत ज़्यादा इजी टू यूज़ हो जाता है। अगली जो चीज़ है, बेनिफिट जो है सेरेलैक का, वो है कि ये बहुत ज़्यादा टेस्टी भी होता है, बच्चे इजीली खा लेते हैं।
आपने देखा होगा कि कई बार होता है घर का हम अलग अलग खाना बच्चे को खिला रहे हैं लेकिन वो वो नहीं खा रहे और जब आप बच्चे को सेरेलक दे रहे हैं तो वो एकदम से सेरेलक खा रहे हैं। रीज़न इसका यही है कि सेरेलक बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। आ, मैं आपको दिखाती हूँ सेरेलक में, ये देखिए, ये सेरेलक का पैकेट मैंने अभी सिया के लिए ख़रीदा है। तो इसमें ये देखिए अलग अलग फ्लेवर्स आते हैं। तो ये जो अलग अलग फ्लेवर्स हैं ये बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं बच्चों के टेस्ट डेवलप करने में और बच्चों को इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। यही कारण है कि ज़्यादातर बच्चे जो हैं सेरेलक को पसंद करते हैं। तो wheat apple, rice, wheat orange, rice vegetable, khichdi with vegetable and kheer, ragi apple, तो बहुत सारे multigrain and fruits, multigrain dal veg, तो बहुत सारे आपके पास फ्लेवर्स होते हैं, बच्चे को आप चेंज कर करके दे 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 सकते हैं और बच्चा जो है इसको खुशी खुशी खाता है। सेरेलैक पे भी लेकिन एक चीज़ लिखी होती है कि माँ का दूध ही बच्चे के लिए सर्वोत्तम है। तो सबसे पहले आप प्रेफरेंस जो है आ, मिल्क को जो है मदर ब्रेस्ट फीडिंग को ही दीजिए और सेरेलैक भी एक लेकिन बहुत अच्छा ऑप्शन है। अगली जो जो बेनिफिट है हमें सेरेलैक का वो है कि सेरेलैक जो है इसकी न्यूट्रिटिव क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छी है। इसमें वो सारे इंग्रेडिएंट्स, सारे इस वो इम्पोर्टेंट जो न्यूट्रिएंट्स बच्चे को चाहिए होते हैं, फैट्स, मिनरल, विटामिन जो चाहिए होते हैं, इसमें सारे वो प्रेजेंट होते हैं। ये देखिए यहाँ साइड पे इसकी न्यूट्रिशनल इन्फॉर्मेशन दी होती है। अगर आपको नहीं दिख रहा होगा तो मैं अलग से आपको दिखा दूँगी वीडियो में। इसमें देखिए सारे कार्बोहाइड्रेट, शुगर, डाइटरी फाइबर, सारे सैचुरेटेड फैट्स और fatty acids, mineral, calcium, phosphorus, chlorine, magnesium, copper, zinc, sodium, potassium, vitamin A, C, D, E, riboflavin, niacin, folic acid, vitamin B six, vitamin B twelve, सब कुछ इसमें प्रेजेंट है। तो अगर आपका बच्चा खाना नहीं भी खा रहा है, उसको स्टार्टिंग में वो नखरे कर रहा है खाना खाने को, और आप बच्चे को अगर दिन में दो से तीन मील सेरेलैक ही देते हैं तो उसकी वो जो न्यूट्री न्यूट्रिशन जो उसको एक दिन में चाहिए होता है वो उसकी नीड जो है वो इससे सेरेलैक से पूरी हो जाती है। तो ये एक बहुत ही ज़्यादा अच्छी चीज़ है जिससे पेरेंट्स की थोड़ी सी जो टेंशन है वो कम हो जाती है कि बच्चा खा नहीं रहा है उस चीज़ को लेके। तो ये भी इसका एक बहुत ही अच्छा बेनिफिट है पेरेंट्स को। अगला जो इसका बेनिफिट है वो है कि इजी टू डाइजेस्ट है। ज़्यादातर बच्चे इसको आसानी से पचा लेते हैं। कई बार होता है कि कई बच्चों को जो सेरेलैक है उससे कॉन्स्टिपेशन हो जाती है, कब्ज़ की शिकायत हो जाती है, लेकिन वो ज़रूरी नहीं है कि सेरेलैक से ही हो, वो किसी और खाने से भी हो सकती है, जैसे बनाना से हो सकती है कब्ज़, या फिर दलिए से कई बार हो जाती है। बहुत सारे और खाने भी हैं जिनसे कब्ज़ की शिकायत जो है वो हो जाती है। तो लेकिन सेरेलैक ज़्यादातर बच्चों को वैसे पच ही जाता है। अब जानते हैं कि इसके नुकसान क्या हो सकते हैं आपके बच्चे को अगर आप सेरेलैक एक्सेस क्वांटिटी में बच्चे को खिलाते हैं। सबसे पहला नुकसान इसका ये ये है कि ये एक पैकेज्ड फूड है और जब भी आप किसी न्यूट्रिशन से बात करेंगे तो वो आपको पैकेज्ड फूड के लिए बच्चे को ना देने की सलाह ही देंगे। वो बोलेंगे आपको कि आप घर का खाना ही बच्चे को दीजिए या घर पे सेरेलैक आप बना के ही बच्चे को दीजिए। हाँ, अगर आप किसी पेडिट्रिशियन से बात कर रहे हैं तो वो कई बार अगर बच्चा कभी नहीं खाता है तो उस केस में वो कई बार सेरेलैक को रिकमेंड कर देते हैं। अदरवाइज़ पैकेज्ड फूड बोलते हैं कि जितना ज़्यादा हो सके बच्चों को नहीं देना चाहिए, चाहे वो सेरेलैक हो, चाहे वो कोई और बच्चों का बेबी फूड हो, चाहे वो कोई भी चीज़ हो। अगली चीज़ है, जो अगला नुकसान है इसका, वो है कि ये बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होता है। अब यही डब्बा जो मैंने सिया के लिए लिया है ये है टू हंड्रेड सिक्सटी फोर रुपीज़ का। तो ज़्यादातर जो सेरेलैक का प्राइस होता है वो दो सौ रुपये से शुरू हो जाता है और आगे बढ़ता ही जाता है। और ये एक हम लिमिटेड क्वांटिटी में लिमिटेड टाइम के लिए ही यूज़ कर सकते हैं और लिमिटेड क्वांटिटी में ही हमें बच्चे को देना होता है। बीस से पच्चीस दिन हम यूज़ कर सकते हैं, बाकी जो बचा हुआ सेरेलैक होता है वो हमें डिस्कार्ड करना होता है। तो ऐसे में जो है एक्सपेंसिव भी ज़्यादा होता है, तो ये एक दूसरा डिसएडवांटेज है हमें सेरेलैक का। तीसरी चीज़ है कि बच्चे जब ये खाने लग जाते हैं तो कई बार होता है कि उनको घर का बनाया हुआ चीज़ जो है वो अच्छी नहीं लगती, तो बच्चे सेरेलैक के ही एडिक्शन हो जाती है उनको। तो ऐसे में पेरेंट्स को एक टेंशन भी हो जाती है कि बच्चा सेरेलैक के अलावा कुछ और भी नहीं खा रहा है। जैसे जैसे बच्चा बड़ा होगा तो उसकी जो रिक्वायरमेंट है वो सेरेलैक ही सिर्फ पूरी नहीं कर सकता है, उसको प्रॉपर सब्जियां भी खानी चाहिए, फ्रूट भी खाना चाहिए, सैलड्स खाना चाहिए, दालें खानी चाहिए। तो सिर्फ सेरेलैक से गुजारा नहीं होगा। तो वो एक थोड़ा सा नेगेटिव साइड चला जाता है, डिसएडवांटेज हो जाता है सेरेलैक का कि बच्चा और घर का खाना जो है वो पसंद नहीं करने लगता है। अगला इसका जो नुकसान है वो है कि जब आप इसके इंग्रेडिएंट्स देखेंगे उसमें आप पढ़िएगा कि इसमें शुगर भी प्रेजेंट होती है। और शुगर आप सबको पता है कि बच्चे को जब हम बच्चा छः महीने का होता है तब से लेकर साल तक हम बच्चे को शुगर और सॉल्ट बच्चे की डाइट में नहीं देते हैं। तो ऐसे में जब आप छः महीने के बाद सेरेलैक बच्चे को दे रहे हैं और उसमें शुगर प्रेजेंट है तो उस शुगर के कारण बच्चे को फ्यूचर में बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। जैसे बच्चा स्टार्टिंग में इतना ज़्यादा एक्टिव नहीं होता, वो एक जगह बैठा रहता है और शुगर वो इतनी एक्सेस क्वांटिटी में लेगा जब और वो उतना उसको बर्न नहीं कर पा रहा है तो उसके कारण उसको मोटापा आ सकता है। और भी शुगर के कारण फ्यूचर में उसको बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं जैसे डायबिटीज़ वगैरह। साथ ही साथ में बच्चे को मीठा खाने की इतनी ज़्यादा आदत पड़ जाती है कि बच्चे को नमक वाला खाना, कोई भी हम नमकीन चीज़ बच्चे को बना के दे रहे हैं या फिर आप प्लेन फूड कुछ दे रहे हैं, वो बच्चे को अच्छा नहीं लगता है, उसको मीठा ही खाने की आदत पड़ जाती है और मीठा जो है वो ज़्यादा अच्छा नहीं है, जिसके कारण फ्यूचर में भी बहुत सारी कॉम्प्लिकेशंस आ सकती हैं। तो इस रीज़न से जो है सेरेलैक जो है वो सही नहीं है। अदरवाइज़ अगर आप मॉडरेशन में देंगे तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अब मैं आपको अपना एक्सपीरियंस बताती हूँ कि मैंने सिया को कब से देना स्टार्ट किया था और कितना दिया था। जब सिया सिक्स मंथ्स की थी, उस ऑब्वियसली उसके बाद हमने सॉलिड स्टार्ट कर दिए थे। आ, तो स्टार्टिंग में मैं उसको जब जैसे फ्रूट प्योरे वगैरह देती थी तो दिन में मैं दो टाइम मैंने जब आ, सिया सिक्स मंथ की थी तो मैंने सेरेलैक स्टार्ट कर दिया था। सबसे ज़्यादा पसंद उसको आ, जो था स्ट्रॉबेरी फ्लेवर था तो वो मैं उसको देती थी। और <clears throat> सेरेलैक दे जब मैंने उसको दिया तो उसको इससे कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुई कि जैसे कब्ज़ की शिकायत ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। आप जब भी बच्चे को दें, ये एक बार जो साइड में फीडिंग इंस्ट्रक्शंस होती हैं इसको पढ़ लीजिए। मैंने इस पर अलग से वीडियो भी बनाई है कि बच्चे को सेरेलैक कितना कब देना चाहिए और कैसे बनाना चाहिए। अगर आपने मेरी वो वाली वीडियो नहीं देखी तो मैं आई बटन पे शो कर दूँगी, आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। तो यहाँ साइड में पूरी फीडिंग इंस्ट्रक्शंस दी होती है कि कितने जो महीने का बच्चा उसको कितने स्कूप्स देने, कितने वाटर में मिलाना है और दिन में कितनी बार फीडिंग के तौर पे देना है। तो ये सब इंस्ट्रक्शंस पढ़ के, और यहाँ पे भी देखिए लिखा होता है कि कितने से कितने साल के बच्चे के लिए है, तो ये twelve to twenty four months के लिए जैसे, तो ये सब चीज़ें आप देख कर ही सेरेलैक लीजिए। इस चीज़ का ज़रूर ख्याल रखिए। साथ ही साथ में एक्सपायरी डेट भी चेक करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसको आप एयर टाइट कंटेनर में बंद करके रखिए, क्योंकि जो सेरेलैक है बहुत जल्दी नमी पकड़ लेता है और उसके कारण ये ख़राब हो जाता है। जब भी आप सेरेलैक का डब्बा लाएंगे आपको उसको बीस से पच्चीस दिन में ख़त्म करना है और जो बचा हुआ है वो बच्चे को फिर नहीं देना है। जब भी आप बच्चे को दे रहे हैं सेरेलैक, तो अगर बच्चे ने फॉर एग्ज़ाम्पल चार चम्मच खाए और दो चम्मच बचा दिए हैं तो वो दो चम्मच जो बचे हुए हैं आप पंद्रह मिनट के अंदर ही बच्चे को खिला सकते हैं। अगर बच्चे ने उसमें नहीं खाए तो उसके बाद आपको जो फूड है उसको डिस्कार्ड कर देना है। उसके बाद आप बच्चे को वो दोबारा ना दीजिए, क्योंकि इसमें क्या है बैक्टीरिया जो है कंटेमिनेशन बड़ी जल्दी हो जाता है और उसके कारण वो ख़राब हो जाता है। तो अगर आप बच्चे को वो देंगे पंद्रह मिनट बाद बना के आपने एक बार रख लिया तो उससे बच्चे को वॉमिटिंग या डायरिया वगैरह की प्रॉब्लम भी हो सकती है। तो इस चीज़ का भी ज़रूर ख्याल रखिए। और दिन में आपको स्टार्टिंग में जो है थोड़ा थोड़ा ही बच्चे को से स्टार्ट करना चाहिए। जैसे आप पहले सबसे पहले जब बच्चे को दे रहे हैं तो वन स्कूप दे के देखिए, और उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता जैसे जैसे बच्चा बड़ा हो रहा है तो आप जो है क्वांटिटी थोड़ी सी बढ़ा सकते हैं। दिन में आप दो बार ही दीजिए, दो बार से ज़्यादा बच्चे को ना दीजिए। एक बार आप सुबह जैसे दस ग्यारह बजे और एक बार शाम को चार पाँच बजे दे सकते हैं। ये सबसे बेस्ट टाइम है सेरेलैक देने का। और <clears throat> मेरा एक्सपीरियंस सेरेलैक के साथ अच्छा ही रहा है। कोई भी चीज़ है अगर हम एक्सेस में नहीं यूज़ करते हैं तो उसका नुकसान के जो चांसेस होते हैं वो ज़ीरो परसेंट ही होते हैं। तो ऐसे ही अगर आप सेरेलैक को भी बच्चे की जो है डाइट प्लान में इंक्लूड कर रहे हैं, लेकिन आप मॉडरेशन में दे रहे हैं, वन टाइम टू टाइम दिन में दे रहे हैं, तो उसका कोई भी नुकसान नहीं है। तो ऐसा नहीं आपको करना कि आपको बच्चे को सेरेलैक पे ही रखना है। घर का खाना सबसे ज़्यादा प्रेफर करना चाहिए, ब्रेस्ट फीडिंग सबसे ज़्यादा प्रेफर करनी चाहिए। तो आई होप आपको वीडियो से बहुत ज़्यादा हेल्प मिली होगी, आपको सेरेलैक के सारे फ़ायदे नुकसान पता चल गए होंगे। और इससे रिलेटेड, सेरेलैक से रिलेटेड और भी मैंने एक दो videos बनाई हुई हैं, आई बटन में एंड स्क्रीन पे भी मैं आपको शो कर दूंगी, आप वहां से वो चेक कर सकते हैं। अगर आपके दिमाग में कोई भी कन्फ्यूजन हो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.